दूस्तो दुनिया में कई सारी ऐसी बाते हैं जो आपको कई बार समझ नहीं आती जैसे कि चिपकल दिवार पर इतनी स्पीड में कैसे चड़ पाती है साथी साथ ये के चांद सफेध ही क्यों है और ये भी के पेड हरे है लेकिन उनके तनी ब्राउन ही क्यों क्या आपने कभी कोई ऐसा सुचा है नहीं ना दोस्तों सो हेलो हैल मेलकम दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त महमत साबिर आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल दाइज ऑफ टेक शुरू करते हैं आज की वीडियो बीना किसी देरी के दोस्तों आज हम जानेंगे टॉप फाइफ रेंडम ऐस कीर को परहार के हिसाफ से नापती है इसमें डिफ्रेंस भी आते हैं कई सारे इसलिए इसे मह के तौर पर नापा जाता है यह नंबर जैसे जैसे बड़े होते जाते हैं वैसे ही बैटरी का साइज और उसकी श्रमता बढ़ती जाती है फैक्ट नंबर टू दोस्तों अगर आ उसी पॉइंट पर रिटरन आ जाए और दोस्तों यह डिस्टन्स करीब 24,901 माइल्स है मतलब की 40,75 किलोमेटर वहीं बात करें सेंटर ऑफ द अर्थ से जमीन की जमीन की लेंथ का तो यह करीब 7,926 माइल्स आता है मतलब की 12,756 किलोमेटर फैक्ट नंबर थ्री दोस्तों क अब आपने यह सोचा है कि छिपकल हमेशा उल्टी होकर इतनी स्पीड से कैसे चड़ पाती है नहीं न दोस्तों छिपकल इसलिए आराम से दिवार उपर चड़ पाती है क्योंकि इनके पैरों में बाल से भी भारिक स्किन सेल्स होते है जो केमिकल प्रोडियोस करते रहते है और साती सात इसी वजह से वो यूटिलाइजिंग बेंडर वॉल फोर्स का यूज कर पाते है और आराम से दिवार उपर चड़ पाते है पैक्ट नमबर फोर दोस्तों आपने कई बार पेड़ों को देखा है जो कि उपर से हरे और नीचे से ब्राउन होते है ऐसा क्यों होता है दोस्तों एक पेड़ ऐसा इसलिए करता है क्योंकि वो अपने तने मस्भूत करना चाता है साथी साथ यह अपने कलोरोफाइल सेल्स को उड़ा देता है जिसकी वजह से कि का रंग ब्राउन हो जाता है और साथी साथ यह सूख कर सक्त हो जाते है जिए हां दोस्तों इसी वजह से पेड़ों का तना ब्राउन होता है और उनके पत्तिया हरी ही फैट नमबर फाइब दोस्तों कभी आपने चांद को देखकर यह सोचा है कि चांद सफी हंदी क्यों नजर आता है नहीं ना तो आज मैं आपको इसका आंसर देता हो दोस्तों चांद सफीद इसलिए न बाहर निकलने के बाद ये जमीन के गुरुत वाकरशन केंदर में गोंता रहा और गोंते गोंते एक गोला बन गया जी हां इसी वजह से इसके उपर सन की रेस पढ़ती रही यूवी रेस जिसकी वजह से इसकी मिट्टी इसके पत्थर और जो भी वहां पर सब चीज है उनक साथ अपने कमेंट कीजिए और वीडियो अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए तो मिलते हैं और एक्साइटिंग वीडियो में दिल में हो के बात तो बने रहो मेरे साथ तिल दन हैवा गुड डे और ऑल्वेस कीप स्माइलिंग थैंक यू गाइ हुआ हुआ है